तो hello guys and girls, let's explain channel पर आपका स्वागत है। और आज मैं लेकर आ गया हूं 2003 में रिलीज हुई horror slasher movie the Texas chainsaw massacre का एक्सप्लेनेशन, जो कि एक remake थी सेम नेम की मूवी की जो आई थी 1974 में। इस मूवी में हम जिस किलर को देखने वाले हैं उसे एक रियल लाइफ सीरियल किलर से इंस्पायर होकर बनाया गया था। खैर, इसके डायरेक्टर, राइटर, प्रोड्यूसर सबके बारे में ढेर सारी बात करेंगे वीडियो के एंड में। फिलहाल चलते हैं जल्दी से स्टोरी की तरफ। मूवी के स्टार्ट में हम एक नरेटर की आवाज सुनते हैं जो हमें बताता है कि 1973 के अगस्त महीने में एक ऐसी घटना हुई जैसी अमेरिका के इतिहास में पहले कभी नहीं हुई थी। ह्यूइट रेजिडेंस, जो कि क्राइम सीन था, वहां से 1300 से भी ज्यादा एविडेंस पाए गए, जिसमें से एक एविडेंस थी 20 अगस्त 1973 की फुटेज रिकॉर्डिंग, जिसमें एक पुलिस उस क्राइम सीन में छानबीन कर रहा था और आगे क्या हुआ वो हमें मूवी में आगे बताया गया है। खैर, ये तो था इस फिल्म का इंट्रो। इंट्रो के बाद हम दो दिन पहले 18 अगस्त का सीन देखते हैं, जहां पांच फ्रेंड्स मेक्सिको से टेक्सास जा रहे थे किसी म्यूजिक कंसर्ट में। ग्रुप में है कैंपर और उसकी गर्लफ्रेंड एरिन, एंडी और उसकी गर्लफ्रेंड पेपर और इनके बीच इनका नल्ला सिंगल दोस्त मॉर्गन। टेक्सास आने के थोड़े देर बाद रास्ते पर अचानक से आउट ऑफ नोवेयर एक लेडी आ गई, जिसे वो उड़ा ही देते, लेकिन समय रहते कैंपर ने गाड़ी संभाल ली। उससे बात करने पर वो कोई जवाब नहीं दे रही थी, तो एरिन ने पास जाकर उसे देखा तो वो लेडी बहुत ही दुखी दिख रही थी और लग रहा था कि उसे मदद की सख्त जरूरत है। उसकी मदद करने के लिए उन्होंने गाड़ी में उसे लोड कर लिया। खैर, गाड़ी में वो चुपचाप बैठी रो रही थी और उससे उसका नाम पूछने पर उसने बोला कि सब मर गए। रास्ते में एक मीट शॉप पड़ा, जिसे देखकर वो उन्हें कहने लगे कि तुम गलत रास्ते जा रहे हो, मुझे वहां वापस लेकर मत जाओ, वो बहुत बुरा इंसान है। ये सब कहते हुए उसने पता नहीं कहाँ से और मुझे जानना भी नहीं कहाँ से एक गन निकाला, उन्हें मारने के लिए नहीं, खुद को मारने के लिए। आखिरी बार उसने उनसे कहा कि तुम सब भी मरोगे। इतना कहते ही उसने खुद को उड़ा लिया। आप सोच रहे होंगे कि इसके साथ आखिर ऐसा क्या हुआ होगा कि ये इतना ज्यादा ट्रॉमेटाइज हो गई कि इसने खुद को ही गोली मार ली। खैर, वो आपको पता चल जाएगा क्योंकि इनके साथ भी वही होने वाला है। वेल, उन्होंने उसके साथ कुछ गलत नहीं किया था, इसलिए वो उसकी बॉडी के साथ ही टाउन के गैस स्टेशन में जाते हैं। वहां जाकर गैस स्टेशन की ओनर से उन्होंने कहा कि अगर आपके पास फोन है तो प्लीज जल्दी से शरीफ को यहाँ बुला लो। उस लेडी ने खुद ही शरीफ से बात की और उसने उन्हें बताया कि शरीफ ओल्ड क्रॉफोर्ड मिल में है और दो घंटे से पहले तो वो यहाँ नहीं पहुंचने वाला, इसलिए तुम्हें ही वहां जाना पड़ेगा। उनके पास भी कोई और ऑप्शन थी नहीं, इसलिए आंटी से थोड़ी बहस करके वो निकल गए। मिल में पहुंचकर उन्होंने देखा कि वहां ना बंदा ना बंदे की जात, लेकिन अंदर जाने पर उन्हें मिला एक जडीडाया नाम का बच्चा, जिससे शरीफ के बारे में पूछने पर उसने बताया कि शरीफ यहाँ तो नहीं है, लेकिन उसका घर यहाँ से थोड़ी दूर के वॉक पर है, लेकिन यहाँ से रास्ता जंगल से होते हुए है, इसलिए तुम्हें वहाँ पैदल ही जाना होगा, गाड़ी वहाँ नहीं जाएगी। तो उससे रास्ता जानकर एरिन और कैंपर वहाँ के लिए निकल गए। वहाँ पहुँचने पर उन्हें मिला एक मोंटी नाम का बुढ़ा जो था व्हीलचेयर पे।
एक बार फिर से शेरिफ के बारे में उन्होंने पूछा तो मोंटी ने बताया कि शेरिफ यहाँ नहीं रहता। अबे ये शेरिफ रहता कहाँ है भाई? मोंटी ने बोला कि मेरे पास फ़ोन है तो तुम चाहो तो उसे यूज़ कर सकती हो। 1973 का समय है, सबके जेब में फ़ोन नहीं होते थे ना तब। इसलिए वो घर के अंदर गई, लेकिन कैंपर को उसने बाहर ही रुकने को कहा। अंदर जाकर उसने फ़ोन लगाकर एरिन को दिया तो उसे बोला गया कि शेरिफ वहाँ आधे घंटे के अंदर पहुँच जाएगा, लेकिन शेरिफ तो यहाँ मिल में ऑलरेडी पहुँच चुका था। और आते ही उसने कहा
बोलो जुबा केसरी।
और वो उनसे बहुत बदतमीजी से बात कर रहा था और उसने उस लेडी की गन भी अपने पास रख ली। तभी एरिन को दिखाते हैं जो वहाँ से निकलने से पहले चचा को thanks कहती है। लेकिन मोंटी चचा बेसमेंट से उसे हेल्प के लिए बुलाता है क्योंकि वो व्हील चेयर से नीचे गिर गया था। वो उसे उठा रही थी, तभी हम उनके पीछे एक ब्लैक फिगर को मूव होते हुए देख पाए। कैंपर उसे बाहर बुला रहा था, लेकिन एरिन का कोई जवाब ना मिलने पर वो घर के अंदर गया, जहाँ उसका स्वागत किया एक हट्टे कट्टे सांड जैसे बंदे ने एक हथौड़े से। उसका नाम था लेदरफेस, क्योंकि उसने किसी दूसरे इंसान के फेस की चमड़ी को सिल कर उसका मास्क बनाकर पहन रखा था और कैंपर को मारकर वो उसे ले गया अपने अड्डे में। ऊपर से आवाज़ सुनकर एरिन ऊपर जाकर कैंपर को आवाज़ लगा रही थी, लेकिन कैंपर उसे कहीं नहीं दिखा। तो उसने सोचा कि वो शायद मिल में वापस जा चुका, इसलिए वो भी वहाँ से निकल गई। इधर शेरिफ ने उस लेडी की बॉडी को रैप कर दिया और उसे अपने कार के ट्रंक में भरवा कर ले गया। शेरिफ के जाने के बाद एरिन वहाँ पहुँची। उसने बोला कि शेरिफ आने ही वाले हैं, मेरी उनसे बात हुई। लेकिन उन्होंने बोला कि शेरिफ तो यहाँ पहले ही आकर डेड बॉडी को ले जा चुका। उन्होंने कैंपर के बारे पूछा तो उसने बोला कि मुझे लगा कैंपर यहाँ है, लेकिन वहीं कैंपर को लेदरफेस ने उल्टा लटका दिया था ताकि उसके हेड में सारा ब्लड फ्लो जाए, क्योंकि उसे अब चाहिए एक नया फेस मास्क। तभी उसके पॉकेट से गिरा एक बॉक्स जिसे लेदरफेस ने खोला और उसके अंदर निकली एक रिंग। यहाँ एरिन और एंडी उसे खोजने उसी घर में वापस गए, जहाँ बाहर उन्हें मोंटी दिखा। तो एरिन गई उसे बातों में उलझाने और चुपके से घर में एंडी घुस गया, जहाँ उससे फ्रिज के ऊपर रखा कुछ सामान गिर गया। उसकी आवाज़ सुनकर एरिन और मोंटी वहाँ पहुँच गए और एंडी को देखते ही मोंटी अपने केन को ज़मीन पे मार मार कर लेदरफेस को बाहर बुलाने लगा और तभी निकला उनके पीछे से लेदरफेस, वो भी हाथ में चेनसॉ लिए। दोनों उससे बचकर भागे, लेकिन सिर्फ़ एरिन ही बचकर निकल पाई। उसने चेनसॉ से एंडी का एक पैर काट दिया और उसे ले गया अपने ठिकाने पर, जहाँ उसने एक मीट हुक पर उसे टांग दिया और उसकी कटी हुई टांग पर रगड़ दिया ढेर सारा नमक और फिर एक पेपर से उसे रैप कर दिया ताकि वो धीरे धीरे दर्द को सहते हुए मरे। इधर एरिन भागती हुई मिल तक पहुँची और कार को स्टार्ट करने लगी। तभी वहाँ आया शेरिफ, जिसने उनसे बोला कि गाड़ी से बाहर निकलो अभी के अभी, क्योंकि उसने उनके कार में गांजा देख लिया था। सबको बाहर निकाल कर वो उन्हें परेशान कर रहा था और उसे मॉर्गन से तो कुछ ज़्यादा ही खास लगाव था। वो मॉर्गन को कार के अंदर वापस लेकर गया और उससे बोला कि चल अब पूरे डिटेल में मुझे बता कि आखिर यहाँ हुआ क्या। वो उसे समझा रहा था, तभी शेरिफ ने बोला उसने खुद को शूट कैसे किया था वो भी बता।
शेरिफ ने उसे गन पकड़ा दी, जिससे मॉर्गन बहुत बुरा सहम चुका था और तभी शेरिफ ने बोला कि चल अब ट्रिगर भी दबा। लेकिन मॉर्गन ने उल्टा उसी को गन पॉइंट पे ले लिया। शेरिफ ने बोला, दम है तो ट्रिगर दबा दे और फिर तुम सब यहाँ से जा सकते हो। और मॉर्गन ने किया भी ऐसा ही। बस गन में गोली नहीं थी, इसलिए प्लान में थोड़ा चेंज करना पड़ा। शेरिफ ने उससे बोला कि वाह बेटे, तुम तो हैवी मर्डरर हो, सीधा शेरिफ को ही मारने चले। चलो अब मेरे साथ, क्योंकि तुम अब एक किलर हो। और ऐसा कहकर वो उसे और वैन की चाबी को अपने साथ ले गया। इधर लेदर फेस ने कैंपर की स्किन की अच्छी तरह सिलाई कढ़ाई करके अपने लिए बना लिया एक नया मास्क। और उसे पहनने के लिए जैसे ही उसने अपना पुराना मास्क हटाया तो थोड़ा सा फेस हो गया रिवील। शेरिफ मॉर्गन को ह्यूइट रेजिडेंस में ले आया और उसकी जमकर धुलाई करने के बाद उसे घर के अंदर ले गया। और यहाँ एरिन वैन को हॉट वायर करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तभी गर्र गर्र करते हुए लेदर फेस ने उन पर हमला कर दिया। पेपर ने बाहर भागने की कोशिश की, लेकिन उससे बच नहीं पाई। उसे गिराकर लेदर फेस ने उसे बीच से काट दिया। उसे काटने के बाद वो मुड़ा एरिन की तरफ़ और उसने फेस पे लगाया हुआ था कैंपर का स्किन, जिसे एरिन देखकर सुन्न थी, लेकिन वो भागी और उसके पीछे लेदर फेस भी। एरिन भागती हुई पहुँची जंगलों के बीच, जहाँ उसे दिखा एक ट्रेलर, जिसके अंदर जाने पर उसे दिखी एक मोटी सी लेडी और शायद उसकी बेटी हेनरिएटा, और हेनरिएटा के साथ उसकी बेटी भी थी। एरिन ने उनसे फ़ोन मांगा तो उन्होंने बोला कि हमारे पास फ़ोन नहीं है। वो एरिन को ज़बरदस्ती चाय पिला रहे थे, जिसका एरिन ने एक घूंट ले लिया। एरिन को वहाँ एक फ़ोटो दिखी, जो थी उसी लेडी की जिसको इन्होंने लिफ्ट दिया था। फ़ोटो में उसके साथ एक बच्ची भी थी, वही जो अभी हेनरिएटा के पास है। मतलब उस लेडी की फैमिली को मारकर उसने उसकी बच्ची को रख लिया और वो लेडी भाग निकलने में कामयाब हो गई, लेकिन ये सब होने की वजह से वो इतने ट्रॉमा में थी कि रास्ते पर एक लाश की तरह चल रही थी। तभी उनका फ़ोन बजता है और एरिन सारा मामला समझ जाती है, लेकिन तभी चाय ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन गिर कर बेहोश हो जाती है। इसका मतलब ये दोनों भी लेदर फेस के साथ मिले हुए हैं। और अगले सीन में हम एरिन को देखते हैं जो कि थी ह्यूइट फैमिली के बीच। वहाँ पर था शेरिफ, उसकी मॉम लूडा में, जिसे हमने गैस स्टेशन पे देखा था, उसका अंकल मोंटी और उसका भाई लेदर फेस। जी हाँ, ये सब फैमिली है। और जेडेडाया भी वहीं पर था, लेकिन वो इनके इन सारे कारनामों के खिलाफ था। लूडा में बताती है कि उसके बेटे को एक स्किन डिज़ीज़ थी, इसलिए उसका चेहरा खराब है, जिसके चलते वो आए दिन स्कूल में बुली होता रहता था। उनकी फैमिली को कोई नहीं पूछता, इसलिए वो इस अबैंडन से टाउन में रहते हैं और अब सिर्फ़ वो ही एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। वो लेदर फेस को उसके नाम से बुलाती है, जो कि था थॉमस ब्राउन ह्यूइट।
थॉमस वहाँ आकर एरिन को ले जाता है और बेसमेंट में फेंक देता है। एरिन को वहाँ दिखा एंडी जो अभी तक ज़िंदा था। वो उसे बचाने की कोशिश करती है, लेकिन एंडी के नीचे पियानो था, जिसमें अगर आवाज़ हुई तो थॉमस फिर से वहाँ आकर उसे और टॉर्चर करेगा, जो वो बिल्कुल भी नहीं सह पाएगा। इसलिए वो एरिन से उसे मार देने को कहता है। और एरिन उसे मारना बिल्कुल भी नहीं चाहती थी, लेकिन उससे उसका दर्द भी देखा नहीं जा रहा था, इसलिए वो उसे मर्सी डेथ दे देती है। वहाँ उसे मॉर्गन भी दिखा जिसे वो होश में लाती है और तभी जेडिडाया वहाँ पर आता है और उन्हें अपने साथ चलने को कहता है। वो उन्हें वहाँ से बाहर लेकर जा रहा था, लेकिन थॉमस ने उन्हें ऊपर से देख लिया और इसलिए वो चेनसो लेकर उनके पीछे लग गया। वो उन दोनों को भगा रहा था और वो दोनों जेडिडाया के पीछे भाग रहे थे। जेडिडाया ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया और थॉमस का थोड़ा टाइम वेस्ट कराया, जिससे वो दोनों भाग निकले। खैर, वो दोनों भागते हुए एक शैक तक पहुँच गए, जहाँ एरिन मॉर्गन को छुपाकर खुद भी छुप गई। वहाँ थॉमस आया पर उसे वहाँ कोई नहीं दिखा। एरिन के ऊपर कुछ चूहे थे जिनकी आवाज़ से वो समझ गया था कि वो यही है, इसलिए वो एरिन पे आगे से नहीं बल्कि पीछे से हमला करता है। लेकिन उसे बचाने बीच में आ जाता है मॉर्गन, पर अफसोस उसे लटका कर थॉमस ने उसे मार दिया और एक बार फिर एरिन बच निकली। लेकिन अब भी थॉमस उसके पीछे लगा हुआ था। एरिन ने एक फेंस पार की, लेकिन थॉमस उसमें फंस गया और उसके चेनसॉ से वो खुद ही घायल हो गया। और जरा उसकी चीखें सुनो। खैर इधर एरिन उसी मीट शॉप पर पहुँच गई थी जहाँ थोड़ा चूहे बिल्ली वाला खेल चला। फिर एरिन एक क्लीवर लेकर एक लॉकर में छुप गई और मौका देखकर उसने थॉमस पे हमला किया, जिसमें उसका एक हाथ काटने में कामयाब हो गई। वो वहाँ से भागी और एक ट्रकर से लिफ्ट ले ली। उसका बर्ताव अब मूवी के स्टार्ट वाली लेडी की तरह हो गया था और जब उसने देखा कि वो ट्रकर भी उसे मदद के लिए वहीं वापस ले जा रहा है तो वो उसे मना करती है, लेकिन वो नहीं रुकता। शेरिफ की कार देखकर वो उसे बाहर जाने से रोकती है, लेकिन वो नहीं रुका और वो बाहर गया तो एरिन भी बाहर निकली और खिड़की से घर के अंदर देखने पर उसे दिखी वही बच्ची जिसे हेनरिएटा ने चुरा लिया था। हेनरिएटा बाकी सबके साथ बाहर गई और उसके वापस आने पर वो बच्ची गायब थी, क्योंकि उसे एरिन अपने साथ ले गई। वो शेरिफ की कार को हॉट वायर करके उससे शेरिफ को उड़ाती है और फिर एक बार रिवर्स करके और एक बार फिर जाते हुए उस पर कार चढ़ाकर वो बच्ची को लेकर वहाँ से निकल दी। लेकिन तभी उस पर फिर से थॉमस हमला करता है, लेकिन इस बार वो उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाया और एरिन बचकर निकल गई। इसके बाद हम उसी पुलिस फुटेज सीन को देखते हैं, जिसमें पुलिस के बेसमेंट में जाते ही थॉमस ने उन पर अटैक किया और नरेटर ने बताया कि थॉमस ह्यूइट यानी कि लेदरफेस, उसकी यही एक पिक्चर उस फुटेज में कैप्चर हुई थी।
बाकी उसके और कोई रिकॉर्ड्स नहीं है। और इसी के साथ यह मूवी हुई खत्म। हाँ तो गाइज एंड गर्ल्स, ये था एक और remake the Texas chainsaw massacre का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इसके डायरेक्टर हैं मार्कस निस्पल और इसमें हमने लेदरफेस नाम के horror आइकन को देखा, जिसकी पूरी बैक स्टोरी बनाई थी टोबी हूपर और किम हैंकल ने। और टोबी हूपर ही 1974 वाली ओरिजिनल मूवी के डायरेक्टर और राइटर थे और इन्होंने ही इस मूवी को को प्रोड्यूस भी किया था। इस मूवी को प्रोड्यूस किया था प्लेटिनम ड्यून्स कंपनी ने और ये इस कंपनी की सबसे पहली मूवी थी। इस कंपनी को बनाया ही गया था लो बजट फिल्म प्रोड्यूस करने के लिए। इसके बाद तो ये कंपनी रुकी ही नहीं, इसने दुनिया भर के थ्रिलर और horror मूवीज को बना रखा है, जिसमें द पर्ज मूवी सीरीज भी शामिल है। इस कंपनी के फाउंडर्स हैं माइकल बे, ब्रैड फुलर और एंड्रू फॉर्म। इस रीमेक ने साढ़े नौ मिलियन डॉलर्स के बजट में 107 मिलियन डॉलर्स की कमाई की थी और इसी की सक्सेस को देखते हुए House of Wax, the Hills Have Eyes, Amityville Horror और भी कई सारी क्लासिक्स के रीमेक्स को बनाया गया था। इस मूवी में नरेटर थे जॉन लैरेकेट और इन्होंने ही ओरिजिनल मूवी को नरेट किया था। इतने सारे लेजेंड्स दोबारा मिलते हैं तब जाकर ऐसी मास्टरपीस रीमेक रेडी होती है। थॉमस ह्यूइट यानी कि लेदरफेस का कैरेक्टर इंस्पायर्ड था एड गीन नाम के रियल लाइफ सीरियल किलर से, जो विस्कॉन्सिन में अपने घर में इंसानी मास्क बनाता था और भी कई सारे कांड उसने किए थे अपने बेसमेंट में। इसमें लेदरफेस का रोल किया था एंड्रू ब्रिनार्स्की ने, जिनकी हाइट है छह फुट पाँच इंच। इसमें हमें लेदरफेस और उसके फैमिली की बैक स्टोरी अच्छे से क्लियर नहीं की गई, लेकिन इसके नेक्स्ट पार्ट में आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा, क्योंकि वो होगी लेदरफेस के जन्म की स्टोरी, मतलब पूरी बैक स्टोरी आपके सामने। और उसे देखने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, चैनल को बस सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना है ताकि आप उसे मिस ना कर पाओ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर दो। बाकी मैं आपसे इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।